हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल PARIKSHA NIKETAN में। हम लोगों की सीरीज चल रही है और ये 4 नंबर की सीरीज है। इसमें हम लोग प्रीवियस पेपर कर रहे हैं UGC NET paper 1 के लिए। इसमें 40 क्वेश्चन इंक्लूड करे गए हैं, सारे यूनिट से करे गए हैं और जो 10 क्वेश्चन नहीं है वो हमारे कॉम्प्रिहेंशन और डीआई के नहीं है, उनको हर कोई कर लेता है अधिकतर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। ये रहा हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। ये लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है और हर शिफ्ट में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये इसमें बोला गया if the statement all saints are materialist is given as true, which of the following statement could be inferred to be true. मतलब ये बोला गया अगर ये वाला स्टेटमेंट जो है हमारा ट्रू है तो इनमें से जो चार ऑप्शन है इनमें से कौन सा डेफिनेटली ट्रू होगा। देखो कल भी इस तरीके से क्वेश्चन आया था, हमने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन भी करा था। ये स्क्वायर ऑफ अपोजिशन का क्वेश्चन है। इसमें जो ए का मतलब है वो ऑल पॉजिटिव, यूनिवर्सल पॉजिटिव को डिनोट करता है, जो कि हमारा ये दिया गया है ऑल सेंट्स आर मटेरियलिस्ट। और ये जो होता है ये होता है, पहले ए का समझते हैं, ये होता है ऑल वाला स्टेटमेंट, ई जो होता है हमारा नो वाला स्टेटमेंट, एंड आई जो होता है वो होता है सम, और ओ होता है वो होता है सम नॉट. क्लियर। फिर देखो इसमें ये बोला गया कि ये जो वाला स्टेटमेंट है ए है, क्वेश्चन ने खुद ही बोला है कि वो क्या है, ट्रू है, ठीक है। इसने क्या बोल दिया, ट्रू है। तो अब देखो इसमें कैसे करेंगे हम लोग, इसको अलग कलर से समझते हैं। अगर मेंशन मिल गया हमें कि ये ट्रू है, तो हमने कल क्या बोला था, अगर ये वाला ट्रू है तो इसके अपोजिट में ये है ओ, तो ये डेफिनेटली कैसा होगा, फॉल्स होगा। क्यों होगा, क्योंकि ए और ओ का कनेक्शन कॉन्ट्राडिक्टरी होता है, अगर एक ट्रू है तो दूसरा फॉल्स हो जाएगा। उसी तरीके से अब आज समझते हैं कि इनमें से कौन सा ट्रू होगा। अब देखो ये जैसे फॉल्स हो गया, कैसे फॉल्स हो गया, क्योंकि इन दोनों का कनेक्शन कॉन्ट्राडिक्टरी होता है। अब मैंने बोला था कि जो फॉल्स होता है वो अपवर्ड होता है, अगर ये वाला स्टेटमेंट हमारा फॉल्स है तो उसके ऊपर वाला स्टेटमेंट भी फॉल्स होगा। क्लियर। अगर ये फॉल्स हो गया ई वाला, तो ई और आई में भी वही कनेक्शन होता है जो ए और ओ के बीच में कनेक्शन होता है, यानी कि कॉन्ट्राडिक्टरी। तो ई और आई, तो हमें एक स्टेटमेंट पता चलेगा कि ये जो फॉल्स है तो इसके अपोजिट आई है, तो ये डेफिनेटली ट्रू होगा। ठीक है। अब देखो हमें चारों पता चल गए। अब हमसे पूछा गया ट्रू कौन सा होगा, तो देखो ये तो मेंशन था ही, तो आई वाला जो स्टेटमेंट है वो हमारा ट्रू होगा, यानी सम वाला। तो सम वाला इसमें कौन सा है, ये वाला second option, some saints are materialist. तो हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ये रहा हमारा सेकंड क्वेश्चन। इसमें बोला गया ICT tools are associated with mind mapping. Mind mapping से पहले भी क्वेश्चन आया है। माइंड मैपिंग क्या होता है? माइंड मैपिंग होता है कि हम अपने माइंड को इस तरीके से मैपिंग के थ्रू चीज़ों को सीखने की कोशिश करते हैं जो लंबे समय तक हमें याद रहे। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, ग्राफ के तौर पे, या फिर कोई हम लोगों ने वेन डायग्राम बना लिया, या फिर कोई फ्लो चार्ट बना लिया, ऐसे करके बना लिया, तो ये क्या होता है, माइंड मैप होता है। तो माइंड मैप आईसीटी टूल्स में काम आता है। आईसीटी टूल्स में यूज़ करने से हम कोई भी चीज़ों को, उसका मटेरियल को बहुत अच्छे तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं, हायरार्की ऑर्डर में सिस्टमेटिक तरीके से चीज़ों को अरेंज कर सकते हैं, जिससे कि हमारे माइंड में लंबे समय तक चीज़ें रहती हैं। तो इसमें पूछा गया कि कौन सा एप्लीकेशन जो है माइंड मैपिंग से रिलेटेड है, तो कौन सा है, माइंड मीजर है, एक्स माइंड है और सी मैप है। ठीक है, ये तीन ऑप्शन जो है हमारे आईसीटी माइंड मैपिंग से रिलेटेड हैं। और माइंड मैपिंग क्या होता है, अभी बताया कि ये ऐसा हायरार्की ऑर्डर में चीज़ों को अरेंज कर देता है जो कि हमारे लिए सिंपल हो जाता है समझना। ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा A B C. Adobe Photoshop, तो देखो इसमें ई वाला तो बिल्कुल ही, अ, डिज़ाइनिंग के लिए होता है ना, हमारी जो हम लोग फोटोशॉप ऐड करते हैं उसमें फ़ोटो वगैरह एडिट करते हैं, उसमें तो माइंड मैपिंग जैसा कोई काम ही नहीं है। देखो इसकी एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा पढ़ लेते हैं तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Mind mapping is a technique that visually represent ideas, concept and connection in a hierarchical and organised manner. Clear? It helps in brainstorming, organizing thoughts and making connection between different concept. Different concept होते हैं, उनको ऑर्गेनाइज करने में, सोचने में, उनके बीच कनेक्शन निकालने में माइंड मैप हमारी मदद करता है। आईसीटी टूल से होता है और ये एसोसिएट होता है किससे, माइंड मैपिंग से। तो उसके तीन हमने अभी एप्लीकेशन पढ़े, माइंड मीस्टर, एक्स माइंड और सी मैप। सी मैप का मतलब क्या होता है, कॉन्सेप्ट मैप। क्लियर? तो ये दोनों का कोई रिलेशन नहीं है माइंड मैप से। Next question, which of the following statement are so related that they cannot be false, they though they can both be false. देखो फिर से लॉजिकल रीजनिंग से क्वेश्चन आया है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे? देखो इसमें फिर से हम स्क्वायर ऑफ अपोजिशन बनाते हैं, ए ई आई ओ। ठीक है, जो कोई स्टार्टिंग क्लास से जुड़ा है उसको ये वाले कौन से डेफिनेटली समझ में आ रहे होंगे, I am sure. तो ये वाला जो ए होता है वो ऑल वाला स्टेटमेंट होता है, ई वाला स्टेटमेंट होता है no, universal negative, I particular positive यानी सम, और जो ओ होता है वो होता है सम नॉट यानी पर्टिकुलर निगेटिव। क्लियर? ए और ओ में कॉन्ट्राडिक्टरी रिलेशनशिप होता है, ई और आई में भी कॉन्ट्राडिक्टरी रिलेशनशिप होता है, ए और आई के बीच में जो रिलेशनशिप होता है वो कॉन्ट्ररी होता है, आई और ओ के बीच में जो रिलेशन होता है सब कॉन्ट्ररी होता है। ई और O and A and I के बीच में रिलेशनशिप होता है सबएल्टर्न। ठीक है, ये धीमे धीमे सब याद हो जाएगा, बस पेशेंसली चीज़ों को पढ़ते रहना है। ठीक है, मैं फिर से रिपीट करती हूँ। ए एंड ओ के बीच में जो रिलेशन होता है कॉन्ट्राडिक्टरी, आई और ई के बीच में रिलेशनशिप कॉन्ट्राडिक्टरी, यानी कि अगर एक ट्रू है तो दूसरा फॉल्स, दूसरा फॉल्स है तो पहला फॉल्स ट्रू हो जाएगा। क्लियर। ए और आई के बीच में कनेक्शन कॉन्ट्रेरी होता है और आई और बी के, आई और ओ के बीच में सब कॉन्ट्रेरी होता है। E and O, A and I के बीच में सबएल्टर्न होता है। ठीक है, अब इसमें ये पूछा गया कि कौन सा स्टेटमेंट जो है can not be false though they can be true, मतलब दोनों साथ में गलत नहीं हो सकते पर ट्रू हो सकते हैं, तो वो कौन से होते हैं? आई एंड ओ। ये वाला आई एंड ओ के बीच में ये दोनों सही होते हैं पर ये गलत नहीं होते साथ में। और ए और आई में से अपोजिट होता है कैसे? ये both can be false but can can not be true. Clear. तो आई और ओ में कौन सा होगा? एक सम और सम नॉट वाला। तो सम वाला कौन सा है? ये वाला, और सम नॉट वाला डी, यानी कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ए एंड डी, यानी कि B option. Clear. Next, which of the following uh, pair of acronym and its expansion is incorrectly matched? Incorrectly match कौन सा है, हमें वो फाइंड करना है। जीपीएस क्या होता है, जो कि अभी हम लोग हर मोबाइल फ़ोन में ये मौजूद रहता है, जो हमें पोजीशन बताने में हेल्प करता है। इसका फुल फॉर्म क्या है? ग्लोबल पोजीशन सिस्टम, ये बिल्कुल करेक्ट है। जीएसएम, जीएसएम का क्या बोला गया है? ग्लोबल सिस्टम फॉर मैनेजमेंट, नहीं ये वाला रॉन्ग है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Global, global system for mobile communication, mobile communication. Clear. तो ये वाला रॉन्ग हो गया। तो आपका काम क्या है आज, आप ये चार जो आपको मिल गए एक्रोनिम, इनको याद करना अपनी नोटबुक में, जैसे GPS global position system, GSM global system for mobile management, sorry mobile communication, और एसआईएम का सिम का हो जाए subscriber identity module, and WiMAX का क्या हो जाएगा? World wide interoperability for microwave access. Clear. तो ये तीनों सही थे, जीएसएम हमारा रॉन्ग था, हमें रॉन्ग ही बताना था। अगला क्वेश्चन है, if you want to conclude that a given variable has a causal relationship with our second variable, you have to able to rule out other possible causal variables. The principle of causation involved here is the.
देखो ये वाला क्वेश्चन शायद हम लोगों के चार सेट कर लगे कर लिए हैं, उसमें शायद ये दूसरे या तीसरी बार रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। पिछले वाले पेपर में आया था हमारा एक्सटर्नल वैलिडिटी और उससे पहले वाले में इंटरनल वैलिडिटी और फिर से आज आया है इंटरनल वैलिडिटी। तो क्या होता है इंटरनल वैलिडिटी? इसमें हमारे कॉजेशन रिलेशनशिप दिखाते हैं बीच में, जैसे रिसर्चर कोई रिसर्च कर रहा है और उसमें कोई एक्सट्रेनियस वेरिएबल आता है, उसमें कोई कॉजल रिलेशनशिप दिखाना है तो वो उसको हटा रिमूव करने की कोशिश करता है ताकि हमारे रिसर्च में कोई इम्पैक्ट ना पड़े। ठीक है, तो ये रिलेशनशिप दिखाता है सेकेंड पहले वेरिएबल का दूसरे वेरिएबल से, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Internal validity. देखो कैसे पढ़ लेते हैं तो क्लियर हो जाएगा। जैसे बोला गया है Internal validity refers to degree to which study or experiment accurately accurately experiment करते हैं और एक्सटर्नल वैलिडिटी जो होती थी हम लोग उसको वाइड एरिया में उसको हम लोग जनरलाइज करने की कोशिश करते थे। ये तो हम लोग छोटी सी रिसर्च में करते हैं इंटरनल वैलिडिटी, तो इसमें हम लोग एक्यूरेसी मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। एक्चुअली में accurately demonstrate a causal relationship between variables, ruling out other possible causal factor. जो भी अदर फैक्टर हम लोगों को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं उनको वो क्या करता है, रूलिंग आउट करता है, उनको हटाने की कोशिश करता है। और to establish internal validity researcher need to ensure that the observed relationship between the variable is not due to confounding factor और अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशन। मतलब क्या हुआ इसका, वो ऑब्जर्व करता है वेरिएबल को ताकि कोई भी कन्फाउंडिंग वेरिएबल या फैक्टर जो होता है उसकी रिसर्च में कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। They must control for other possible causal variables and establish a clear cause and effect relationship between the variable of interest. ये क्या करता है, पॉसिबल जितने भी हमारे एक्सट्रेनियस फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं हमारे रिसर्च को या वेरिएबल्स को, उनको क्या करता है, मैनिपुलेट करता है या फिर उनको हटाने की कोशिश करता है ताकि हमारे वेरिएबल्स के बीच में cause and effect relationship clear हो जाए। क्लियर है? Next question, the latest amendment to Montreal protocol. Montreal protocol का कौन सा अमेंडमेंट लेटेस्ट है? किगाली अमेंडमेंट। हाँ, किगाली अमेंडमेंट ही हमारा लेटेस्ट अमेंडमेंट है। कैसे? देखो, Montreal protocol is known as Kigali amendment. क्यों उसको बोलते हैं? क्योंकि 2016 में इसकी मीटिंग हुई थी कहाँ पे? किगाली में, रवांडा में। The Kigali amendment aims to address the phase out the hydrochlorofluorocarbons यानी एच एफ सी, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस को क्या कर रही है, प्रभावित कर रही है। क्योंकि हमारे जो रेफ्रिजरेटर वगैरह हैं उनसे कूलिंग के लिए आजकल हर घर में एसी वगैरह हो रही है, उनसे ये चीज़ें निकलती हैं जो कि हमारे ग्रीन हाउस गैस को प्रभावित करती हैं।
ठीक है, इसीलिए इसका 2016 में मीटिंग हुई थी। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल वैसे अगर पूछा जाए किससे संबंधित है तो ओजोन लेयर से संबंधित है। इसी प्रोटोकॉल में 16 सितंबर को हम लोग ओजोन डे भी सेलिब्रेट करते हैं ताकि लोगों को अवेयरनेस हो जाए कि हमें पॉल्यूशन कम करना है। The amendment set out the timeline and targets for reducing the production and consumption of HFC globally. इसमें ये अमेंडमेंट करने की कोशिश की गई थी और टाइमलाइन सेट सेट आउट किया गया था कि हमें रिड्यूस करना है और प्रोडक्शन और कंजम्पशन इसकी बहुत ज़्यादा कम करनी है। किस चीज़ की? एचएफसी की। ठीक है, अगर ये कम हो जाएगा तो हमारा एनवायरनमेंट में गलत इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। It includes a gradual phase down schedule for developed and developing countries with the goal of achieving significant reduction in HFC emission by year 250। ये टारगेट रखा गया 250 में कि हम लोग ये टारगेट अचीव कर लेंगे कि जो डेवलपमेंट कंट्रीज़ हैं उनमें ये टारगेट फिक्स करा गया कि 2050 तक हम ये रिड्यूस कर लेंगे एचएफसी को। ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन क्या था, latest amendment to Montreal protocol कौन सा है? किगाली अमेंडमेंट, जो कि 2016 में हम लोगों की मीटिंग हुई थी, उसमें टारगेट फिक्स करा गया था कि 2050 तक हम लोग ग्लोबली बहुत सारी चीज़ें को रिडक्शन कर लेंगे एमिशन में, किसके? एचएफसी के एमिशन में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ये रिपीट क्वेश्चन है, पहले भी आया था। Of course X Y Z political party is going to sweep the polls in the coming election, everybody is saying no, everybody is saying so, ऐसा लोगों का कहना है, बहुत से लोगों का। Which informal fallacy is committed in the above statement. देखो ये सेम क्वेश्चन कल आया था ना, हम लोगों ने जब देखा था कि जब हमने यहाँ पे एक पिक्चर भी मेंशन की थी, उसमें बताया गया था कि जो मेजोरिटी ज़्यादा फॉलो कर रही है वही चीज़ हम उसको ट्रू मान लेते हैं, चाहे वो लॉजिकली सही हो चाहे नहीं हो, पर अगर बहुत सारे लोग उस चीज़ को मान रहे हैं तो हम भी कह देंगे कि हाँ यही बात सही है। तो इसमें अपील टू मेजोरिटी का फैलेसी हमारी आ जाएगी। ठीक है, next question, Which of the following are the distinguishable features of Buddhist concept of communication? Buddhist communication में कॉन्सेप्ट के क्या हमारे फीचर्स हैं, उनको हमें आइडेंटिफाई करना है। ठीक है, तो उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? अच्छा, जो बुद्धिस्ट कॉन्सेप्ट थे क्या वो अनडायरेक्शनल थे, उनकी कोई डायरेक्शन ही नहीं थी? तो ये तो लॉजिकली आंसर हम लोग दे सकते हैं कि नहीं डायरेक्शनल तो थी तभी तो इतनी फेमस हुई थी। Process oriented, definitely process oriented थी। कॉम्पिटिटिवनेस, कॉम्पिटिटिवनेस क्यों हो गई, ये तो नेगेटिव सेंस दे रहा है। Creation of meaning, creation of meaning, हाँ, और बिहेवियर सेंटर्ड, बिहेवियर सेंटर्ड थी, लोगों को बिहेवियर को देखते हुए उसमें बताया गया था। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है? ए नहीं हो रहा है, सॉरी, बी, डी और ई, बी डी ई ऑप्शन हमारा करेक्ट है, डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, ये वाला क्वेश्चन नया है और अभी तक सेट में हमने तो नहीं देखा चार वाले में, बाकी क्वेश्चन जितने भी आए हैं सारे रिपीटेड बेस पे ही है।
Content analysis is an approach to the analysis of documents and text that seeks to analyze them in qualitative terms. देखो कंटेंट एनालिसिस बेसिकली होता क्या है, अगर हम ये समझ जाएंगे तो हमें आंसर बहुत ईजिली मिल जाएगा। कंटेंट एनालिसिस जो होता है, अच्छा ये बताओ एनालिसिस जो होता है, एनालिसिस का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को हम बहुत अच्छे से एनालाइज कर लें फिर उसको कंक्लूजन निकालें, अच्छा इस बात का ये मतलब था, है ना। जैसे हम लोग कहते हैं ना मॉक टेस्ट अगर हम लोग दे, दे रहे हैं तो उसका आप एनालिसिस करो, कहाँ पे आपकी मिस्टेक है, क्यों आपने ये क्वेश्चन गलत कर दिया, अच्छा अगर आपने ये क्वेश्चन गलत किया तो क्या सोच के गलत किया, आपने ये क्वेश्चन अगर स्किप करा तो क्यों स्किप करा। तो ये सारे जो हम फैक्टर्स देख रहे हैं वो क्यों देख रहे हैं, क्योंकि हमने उनको एनालिसिस करा है और एनालिसिस करके ही तो हम एक आंसर पे पहुँचते हैं कि हमारी ये पर्टिकुलर गलती हमें यहाँ पे इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, अगर हम इनको इम्प्रूव कर लेंगे तो हमारा मॉक बहुत अच्छा जाएगा। तो वही चीज़ होती है एनालिसिस का मतलब कि हम चीज़ों को ब्रेक डाउन करके उनको देखें कि क्या है। अब कंटेंट क्या है, कंटेंट हो जाएगा किसी स-, जैसे हम लोग सब्जेक्ट कंटेंट की बात करते हैं, जो जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो ये कंटेंट के थ्रू पढ़ा रही हूँ, सेम वही चीज़ यहाँ पे भी है। तो कंटेंट एनालिसिस जो होता है हमारी एक रिसर्च मेथड होता है। जैसे अगर हम लोग कम्युनिकेशन दो व्यक्ति कर रहे हैं, अगर इसने कोई बात डिलीवर आपको करी तो आप इसकी जो बात है उसको आप एनालिसिस करोगे कि इसकी कंटेंट एनालिसिस करोगे इसका, कि इसके टेक्स्ट का मीनिंग क्या है, वो कहना क्या चाह रहा है, हिडन मीनिंग क्या है, जो उसने कुछ कहा भी नहीं है तो उसने उसके पीछे भी कुछ मतलब होता है। तो यही होता है कंटेंट एनालिसिस, मतलब वो बहुत एनालाइज करता है चीज़ों को और ब्रीफ में जानने की कोशिश करता है। क्लियर है, ये समझ में आ गया होगा। अब देखो जैसे यहाँ पे मैंने थोड़ी से फ्लो चार्ट्स वगैरह बनाए हैं, इनको देखते हैं। जैसे इसके एप्लीकेशन क्या है, तो देखो क्या होता है, analysing the structure of talk conversation analysis. Talk conversation analysis करते हैं कि उसका मोटिव क्या है, डाटा ओरिएंटेड एनालिसिस, डाटा को एनालिट करते हैं और हमने थ्योरी को डेवलप करते हैं। कैप्चरिंग द हिडन मीनिंग, जैसे कि मैंने बताया हिडन मीनिंग को कैप्चर करते हैं और इंटरप्रेट करते हैं। जब हिडन मीनिंग को समझ जाएंगे तो हम लोग इंटरप्रेट कर देंगे। फिर क्या है, study seek to understand the messages in visual text often called semiotics. मतलब कि जो स्टडी कर रहे हैं, जो ढूंढना चाह रहे हैं, अगर मैसेज विजुअल टेक्स्ट हैं उनका हम अगर एनालिसिस कर रहे हैं तो वो उनको सेमियोटिक्स बोलते हैं। From the language spoken by the people in producing the meaning through text often refer to as discourse analysis. इसमें देखो एक वर्ड ये है डिस्कर्स एनालिसिस, ये भी कई बार आपको देखने को मिलेगा। इसका मतलब क्या होता है, फ्रॉम द लैंग्वेज स्पोकन, जो बोला गया है लोगों के द्वारा उनका मीनिंग क्या है थ्रू टेक्स्ट, तो ये इसको लोगों के द्वारा बोला गया मीनिंग उसको बोलते हैं डिस्कोर्स एनालिसिस। लोगों की मीनिंग को हम जब एनालिसिस करते हैं उसको डिस्कोर्स एनालिसिस बोलते हैं।
तो अब हमें आंसर मिल जाएगा। Content analysis is an approach to analysis of document and text that seek to analyse them in qualitative terms. देखो इसमें सिर्फ क्वालिटेटिव टर्म्स लिखा है, जबकि हम लोग जो कंटेंट एनालिसिस करते हैं वो क्वालिटेटिव प्लस क्वांटिटेटिव दोनों तरीके से इसको एनालिसिस करते हैं, सिर्फ क्वालिटेटिव तरीके से एनालिसिस नहीं करते। जैसे हमने पहले आगे पढ़ा था ना कि इसमें क्या करते हैं, थ्योरी को डेवलप करते हैं, डाटा ओरिएंटेड होता है, तो उसको हम क्वालिटेटिव के बेस पे तो सीधा नहीं कर पाएंगे ना। सेकंड है content analysis very transparent research method. Very transparent तो होगा ही, जब हम लोग चीज़ों को बहुत एनालिसिस कर रहे हैं, उसकी डीप थिंकिंग रख रहे हैं कि वो आखिर कहना क्या चाह रहा है, हिडन मीनिंग भी तक देख रहे हैं, पहचान रहे हैं, ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, तो डेफिनेटली वो ट्रांसपेरेंट तो होगा ही। तो इसमें ये फर्स्ट ऑप्शन, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा कैसा हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, और ये वाला स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो जाएगा, यानी first is false, second is true, four statement is true. What were the important observation Education Commission pre-independence 1882-1883? तो ये जो अठारह सौ बयासी तिरासी में आया था हमारा हंटर, हंटर कमीशन ही तो आया था, उसकी रिकमेंडेशन बतानी है क्या क्या बोली गई थी। देखो ये सारे फैक्चुअल्स क्वेश्चन रहते हैं, थोड़े से इनको पढ़ने पड़ते हैं तो भी बन जाते हैं क्वेश्चन। सारे के सारे जो यूनिट आपकी हायर एजुकेशन वाली है उसमें सिर्फ आपका, अ, बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं, उसमें आपके अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल डिपेंड नहीं करती, आपके फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं। अगर आपने पढ़ रखा है तो आप क्वेश्चन को कर लोगे, ठीक है। इसमें बोला गया है फर्स्ट स्टेटमेंट है there is a need to replace the dispatch of 1854। Dispatch 1854 में आया था, उसको रिप्लेस हम लोग कैसे कर सकते हैं जब जबकि कमीशन की बात कौन सी हो रही है, 1882 वाली, तो ये वाला ऑप्शन कैसा हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। It is necessary to refashion the general working of Indian university. उसमें ये बोल रहा है कि भारतीय विश्वविद्यालय की जो सामान्य प्रणाली है उसको नए सांचे में ढालने की आवश्यकता है, बिल्कुल नए तरीके से हम उसको करें, तो इसके भी इसमें बात नहीं करी गई थी। There is also need for local government to extend the facility of general education. हाँ, इसकी बात की गई थी कि हम लोगों को लोकल गवर्नमेंट में भी फैसिलिटी देनी चाहिए ताकि हमारी एजुकेशन का एरिया थोड़ा सा एक्सटेंड हो सके। फिर फोर्थ है it is important to fund each college depending upon staff strength, maintenance expenses and local requirement. बिल्कुल इस अगर हम लोग यूनिवर्सिटी में देख लेंगे हमें उसकी स्टाफ की कमी है कितनी है और कितनी नहीं है, तो हम उसी हिसाब से वहाँ पे फंड को देंगे। Special grant should be available to improve the infrastructure of colleges. हाँ, इंफ्रास्ट्रक्चर कॉलेजेस में इम्प्रूव करने के लिए भी यहाँ पे हम लोग ग्रांट देंगे 8082 वाले में। तो लास्ट के तीन हमारे ऑप्शन सही हो जाएंगे, C D E.
अगला क्वेश्चन है, ये टीचर एजुकेशन टीचिंग एप्टीट्यूड यानी जो आपकी फर्स्ट यूनिट है उससे क्वेश्चन है और इसे स्वयं प्रभा से भर भर के क्वेश्चन 2000 जो जून वाला पेपर हुआ है उसमें तो तब भी आ, कम पूछे गए हैं और इससे जो पहले वाला हुआ था उसमें बहुत क्वेश्चन पूछे गए थे। Swayam Prabha channel zero eight is name as, मतलब इसमें जीरो एट चैनल है और वो किस नाम से है। जैसे देखो मैं आपको बताती हूँ, इसके वैसे स्वयं प्रभा जो होता है, स्वयं प्रभा एक सरकार की तरफ से इनिशिएटिव है जो ऑनलाइन आपको टीवी पे डीटीएच माध्यम से आपको शिक्षा ग्रहण करती है और ये कहाँ से कहाँ तक करती है, नाइन्थ टू पीजी तक आपको मतलब स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करती है। तो उनके चैनल अलग अलग हैं, जैसे कि आपका चैनल नंबर जो एक है, कम से कम वैसे चौंतीस चैनल हैं, तो चौंतीस को याद करना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन जिससे क्वेश्चन आने की संभावना है या जो आ चुके हैं हमें उनको तो याद करना ही करना है। जैसे जो पहला चैनल है वो बागीश है, ठीक है, और जो दूसरा चैनल है वो हमारा संस्कृत है, बागीश संस्कृत। तीसरा है प्रबोध, ये कैपिटल लेटर में ही लिखना चाहिए, प्रबोध। और जो हमारा चौथा चैनल है वो सारस्वत है, सारस्वत। और फाइव चैनल जो है प्रबंधन, मैनेजमेंट जिसको हम लोग बोलते हैं, प्रबंधन। और जो सिक्स है वो हमारा है विधिक, लॉ से रिलेटेड। सेवन है कौटिल्य, अर्थशास्त्र। और एट है आर्यभट्ट। राइटिंग में थोड़ा मैनेज कर लेना। फर्स्ट है बागीश, संस्कृत, प्रबोध, सारस्वत, प्रबंधन, बागी, विधिक, कौटिल्य और आर्यभट्ट। इनको ऐसे ही पाँच छः बार पढ़ो, याद करो, ऐसे ही याद करना पड़ेगा तो याद हो जाएंगी। वैसे इनके जो आप अंदर सब्जेक्ट्स हैं उनकी टेंशन ना लो, क्योंकि सब्जेक्ट जो नाम है ना चैनल के उससे ही समझ में आ जाएंगे कि किससे संबंधित है। जैसे विधिक हो गया, कौटिल्य अर्थशास्त्र से है हमारे, आर्यभट्ट मैथमेटिक्स से होगा, संस्कृत संस्कृत लैंग्वेज से होगा, बागीश हमारा जो सोशल सब्जेक्ट्स है उससे होगा, प्रबोध जो है हमारे एजुकेशन सब्जेक्ट से हो जाएगा, प्रबंधन मैनेजमेंट से हो जाएगा। तो आप इनके चैनल के नाम लिख लो, एक बार इनके सब्जेक्ट भी मेंशन देख लेना तो चीज़ें याद हो रही हैं। इनकी वेबसाइट है स्वयं प्रभा से, तो आप वहाँ पे बहुत सारे चौंतीस के चौंतीस चैनल आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो एक बार फिर से, पहला बागीश, सारस, संस्कृत, प्रबंधन, प्रबोध, सॉरी बागीश, संस्कृत, प्रबोध, सारस्वत, प्रबंधन, विधिक, कौटिल्य, आर्यभट्ट। तो चैनल नंबर एट बोला गया था, वो कौन सा है हमारा, आर्यभट्ट है, जो कि मैथमेटिक्स से और फिजिक्स केमिस्ट्री रिलेटेड सब्जेक्ट से रिलेटेड है।
जो हमारे, अ, चैनल 8 है वो अंडर ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट भी स्टूडेंट के लिए है, और D T H number zero eight है वो किससे संबंधित है हमारे, अभी बताया आर्यभट्ट से। और इसमें स्वयं प्रभा के बारे में थोड़ा जान लो, ये 34 डी टी एच चैनल है जो बता चुके हैं, ये 24/7 आपको लिए इन्वॉल्व, अ, प्रोवाइड करते हैं pro education programme, high quality के भी रहते हैं। और यहाँ पे जी सेट 15 के थ्रू ये सैटेलाइट के थ्रू आपको बता दिखाए जाते हैं। और एटलीस्ट 4 आवर्स रिपीट हो, 4 आवर्स आपको कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाएगा और 5 से ज़्यादा बार रिपीट हो जाएगा। इतना तो नहीं पूछा गया था, लेकिन हाँ इनसे क्वेश्चन आ चुका, इससे क्वेश्चन आ चुका, ये प्रो-, पोर्टल से क्वेश्चन आ गया कि कौन मैनेज करता है, कौन मेंटेन करता है, इन्फ्लिमेंट करता है, इसके कंटेंट प्रोवाइडर कौन-कौन है, जैसे इग्नू है, सी ई सी है, इनके 9 प्रोवाइडर हैं, इनके 4, अ, फंक्शन भी है, वो हम लोग कभी और डील कर लेंगे। It is expected that a meaningful partnership will be formed between the state and the union government in managing education. ये एक्सपेक्ट करा जाता है partnership will be form between the state and union government managing education. उसका रीज़न ये दे रखा है क्योंकि एजुकेशन जो है आपकी कंकरेंट लिस्ट में है, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976, ठीक है। शिक्षा जो है समवर्ती सूची का भाग है और ये एक रिलेशनशिप दिखाता है स्टेट और यूनियन स्टेट के बीच में, बिल्कुल सही है, यानी A and R both are true and R is the correct explanation of A. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें एक्सप्लेनेशन की नीड है वहाँ पे मैं नीड आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, और जहाँ पे नीड नहीं है सिर्फ सुनने से ही या देखने से ही आपको चीज़ें आ रही हैं, मैं सिर्फ वहीं पे ही एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है, क्योंकि आपका भी समय कीमती है और मेरा भी। तो इस 13 क्वेश्चन पे हम लोग आ गए हैं। The study of mass communication process is characterized by the microscopic view of message. जो स्टडी होती है मास कम्युनिकेशन की वो प्रोसेस है ए, और मैक्रोस्कोपिक व्यू ऑफ मैसेज। जो कम्युनिकेशन, देखो अगर कम्युनिकेशन प्रोसेस हो रही है तो मैक्रोस्कोपिक का मतलब जैसे हम लोग नहीं कि ये जैसे बायोलॉजिकल सब्जेक्ट्स में हम लोग क्या करते हैं माइक्रोस्कोप से वगैरह देखते हैं ताकि उसकी डीप हमको सारी दिख जाती है, जो हमें नॉर्मली चीज़ें नहीं दिखती हैं, लेकिन माइक्रोस्कोप चीज़ें को यूज़ करने से हमें बहुत सारे ऑर्गेनिज्म दिखने लग जाते हैं। तो सेम वही चीज़ है जो मास कम्युनिकेशन में है। मैक्रोस्कोपिक व्यू ऑफ मैसेज एक करेक्टरिस्टिक है किसका, मास कम्युनिकेशन का। फिर semiology seeks is a microscopic view of deconstructing message, deconstructing messages, बिल्कुल डेफिनेटली जो संकेत विज्ञान बोलते हैं, जिसको सेमियोलॉजी यहाँ पे जो लिखा है इसको वो क्या बोलते हैं, संकेत विज्ञान बोलते हैं, जो कि सूक्ष्म दृष्टिकोण तराशती है, डीकंस्ट्रक्ट तराशती है। सेमियोलॉजी का मतलब क्या होता है, एक संकेत विज्ञान होती है जो चीज़ को तराशती है बहुत अच्छी मजबूती से। तो बोथ स्टेटमेंट्स आर ट्रू हो जाएंगे। देखो उसको पढ़ लेते हैं। इसका जो फर्स्ट स्टेटमेंट था मैक्रोस्कोपिक व्यू ऑफ This mean that study of mass communication focus on examine, यानी उसको एग्जामाइन करती है ब्रॉडर रूप से, overall level considering factors such as sender, receiver, channel, impact of media on society, इन सब चीज़ों को वो एग्जामाइन करता है। ठीक है, तो बिल्कुल सही है ये चीज़। फिर सेकंड बोला गया सेमियोलॉजी ऑल्सो नोन सेमियोटिक्स, जो कि संकेत विज्ञान इसको हमने बोलते हैं ना, लिखा है इसमें study of sign, symbols and their interpretation. It aims to analyze and understand the underlying meanings and structure within message. जो मैसेज के अंदर जो भी चीज़ें हैं उनको एनालाइज करता है, उसको समझता है, उसका स्ट्रक्चर क्या कहना चाह रहा है उसको ये समझता है। बाय डीकंस्ट्रक्टिंग, यानी इसको तराशना मैसेज को, into their constitute element, semiology provides a detailed microscopic view of communication process. ठीक है, तो बोथ स्टेटमेंट हमारे ट्रू हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है 40 नंबर क्वेश्चन, इसमें बोला गया है in films closeups are determined term as, क्या बोलते हैं क्लोजअप्स को? जैसे कि हमारे, अ, जो शादी वगैरह होती है उसमें क्लोजअप लिए जाते हैं, तो वो क्या होते हैं? विजुअल पैराडाइम्स होते हैं। विजुअली आपके छोटे छोटे क्लिप्स लिए जाते हैं जिसमें आपके एक्सप्रेशन वगैरह सब दिखते हैं। देखो जैसे इसमें देखो पढ़ लेंगे आराम से समझ में आ जाएगा, बहुत ईजी क्वेश्चन है। ये क्या करता है? Audience to see details and explanation, expression, ठीक है, एक्सप्लेनेशन आपको अच्छे से दे सकते हैं। ये जो फिल्म मेकिंग होती है वो कन्वे इमोशन करती है, emphasize specific elements and create and imitate connection between the viewer and the subject. ठीक है, समझ गए होगे। तो क्लोजअप्स क्या होता है? विजुअल पैराडाइम्स होते हैं। Which of the following diagram would be useful in depicting the median value in the data? तो वो कौन सा होता है? हमारा बॉक्स प्लॉट होता है। मीडियन वैल्यू को जो दर्शाता है वो कौन सा डायग्राम होता है? बॉक्स प्लॉट होता है। जो इसमें 50, आई, I Q R जो आपका होता है ना, इन क्वार्टाइल रेंज होती है बॉक्स में, वो रिप्रेजेंट करता है और 50 ऑफ डाटा इस तरफ होता है और डिवाइड कर देता है टू इक्वल हाफ्स में। तो वो मीडियन का क्या काम होता है कि वो हाफ हाफ चीज़ों में डिवाइड कर देती है। इसी तरीके से ये वाला जो बॉक्स प्लॉट है वो भी डिवाइड कर देता है आपको हाफ हाफ में। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one component of the internal memory of a computer is random access memory, which is following statement are correct about characteristics of RAM. RAM के बारे में कौन सी बात सही है? देखो रैम जो होती है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Random access memory. ये कंप्यूटर में एक बार सेव हो जाती है, इसमें हम लोग, और उसकी जो रैम होती है वो मेमोरी का काम करती है, इसमें हम लोग डाटा अपना सेव कर सकते हैं। और ये एक अस्थायी होती है, अस्थायी मतलब वॉलेटाइल होती है। अगर आप डाटा अपना कंप्यूटर सॉरी बंद कर देंगे तो आपकी जो मेमोरी होगी वो चली जाएगी, जब आप कंप्यूटर ऑन करोगे तो आपकी मेमोरी वापस आ जाएगी, यानी कि वॉलेटाइल होती है। वॉलेटाइल का मतलब क्या होती है? टेम्पररी।
टेम्पररी, जैसे हार्ड डिस्क वगैरह होती है, क्या वो भी टेम्पररी होती है? नहीं, नहीं होती टेम्पररी। हार्ड डिस्क में हमेशा डाटा आपका बना रहता है, तो वो नॉन वॉलेटाइल होती है। और जो रैम होता है वो अस्थायी होती है, यानी कि वॉल वॉलेटाइल होती है। और टेम्पररी इसका डाटा रहता है, इसको हम लोग क्या रीड और रिटर्न कर सकते हैं? डेफिनेटली कर सकते हैं। इसको रीड और राइट कर सकते हैं। वॉलेटाइल होती है, टेम्पररी होती है। Modern PC typically have from two T B up to thirty two T B of RAM. नहीं, ये तो वेरी करता है कंप्यूटर टू कंप्यूटर कितना होता है, पर इस तब भी इसका जो डाटा होता है जीबी में नॉर्मली रहता है। तो ये तो हमारा रॉन्ग हो जाएगा और ए बी सी हमारे सही हो जाएंगे। इसमें देखो जो डाटा है इसको टेम्पररी स्टोर करता है डाटा को, इंस्ट्रक्शन को, इसमें हम लोग पढ़ सकते हैं, डाटा को राइट कर सकते हैं। ये वॉलेटाइल होती है यानी अस्थायी होती है। आप कंप्यूटर जब ऑफ करोगे तो आपका डाटा चला जाएगा, ठीक है। ये उल्टा होता है नॉन वॉलेटाइल का, जैसे कि हार्ड डिस्क नॉन वॉलेटाइल हो गई आपकी, एसएसडी हो गई, ये आपके डाटा को रिमेन करता है। अगर आपकी पावर ऑफ चली भी गई तब भी आपका डाटा सेव रहेगा। और रैम क्या होती है? टेम्पररी स्टोरेज होती है, जो कि हम बता चुके हैं। आप कंप्यूटर ऑफ करोगे तो फिर ये आपका डाटा चला जाएगा, और जब आप कंप्यूटर ऑन करोगे तो क्विकली रिट्राइवल कर लेता है। क्लियर। और two T B to thirty two T B ये रॉन्ग हो जाएगा, ये सही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये P C to P C vary करता है और कंज्यूम करता है, इतनी ज़्यादा कंज्यूम नहीं करता है। नॉर्मली फ्यू गीगाबाइट्स यानी फ्यू जी बी में रहता है डाटा हमारा। Clear. Next question, the audience of digital media are affected by, कौन सी जो ऑडियंस है वो डिजिटल मीडिया से अफेक्ट होती है? पहला लिखा गया है limited geographical area, fragmentation, passive message और आइडेंटिटी क्राइसिस। किस चीज़ से अफेक्ट होगी? देखो छोटी लिमिटेड जियोग्राफिकल एरिया का मतलब हो गया आपका जो मीडिया है वो बहुत छोटे लिमिटेड एरिया में है, तो यहाँ से वो प्रभावित नहीं होगी। अगर ऐसे मान लो आपने कोई चीज़ मैसेज डिलीवर करा, सिर्फ आपने फैमिली तक ही आपको भेजा हो, वहीं पे स्टॉप हो गया, तो वो ज़्यादा लोगों को प्रभावित नहीं कर पाएगा। पैसिव मैसेज है तो लोग उसमें इन्वॉल्व नहीं होंगे, आइडेंटिटी क्राइसिस है तो नहीं हो होंगे। किससे होंगे? फ्रैगमेंटेशन। फ्रैगमेंटेशन क्या होता है? Fragmentation is audience behaviour and preferences, मतलब जो ऑडियंस प्रेफरेंस कर रही है, ऑडियंस का जो बिहेवियर है उससे वो डिजिटल मीडिया उसको लीड करता है। फ्रेगमेंटेशन याद रखना, फ्रेगमेंटेशन क्या होती है? With the vast array of digital platform, channel and content available, audiences have more choices and option than ever before. पहले से ज़्यादा उनको ऑप्शन मिल रहे हैं, चैनल मिल रहे हैं, तो लोग वहाँ से ज़्यादा प्रभावित होंगे, ठीक है। This has resulted in fragmented audience where people consume media in diverse ways. बहुत ज़्यादा वेज में वो चीज़ों को ले रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं, फॉलो डिफरेंट सोर्सेज, और अलग-अलग सोर्सेज को वो फॉलो कर रहे हैं and engage with specific niches and communities, और उसमें एंगेज भी हैं वो, तो तभी तो फॉलो करेंगे जब उनका एरिया ब्रॉडर होगा, वो बहुत ज़्यादा चीज़ों से कनेक्टेड रहेंगे, आपस में लिंक रहेंगे, उनको चॉइसेस ज़्यादा मिल रही हैं, तो डेफिनेटली वो उससे ज़्यादा इफेक्ट होंगे। क्लियर? तो हमारा फ्रेगमेंटेशन बिल्कुल सही हो जाएगा। Which of the following is an example of innovative approach of evaluation system? कौन सा इनोवेटिव एग्जाम्पल है हमारा इवैल्यूएशन सिस्टम का? इवैल्यूएशन क्या होता है? चीज़ों को उनका मूल्यांकन करना। जैसे अगर कोई टेस्ट लेते हैं टीचर तो उसका क्या करते हैं? मूल्यांकन करते हैं। अब मूल्यांकन तो करते हैं, मतलब उनको चेक तो करते हैं, पर इनोवेटिव अप्रोच कौन सी होगी? Non referent test, N R T. N R T क्या होती है? एन आर टी तो बच्चों को आपस में कंपटीशन की फीलिंग लाती है। जैसे कि अगर आपके जज करेंगे कि आपका कितना परसेंटेज आया है, इतने परसेंटेज वालों का ही सिलेक्शन होगा, तो वो क्या हो जाएगा? नॉन रेफरेंट टेस्ट हो जाएगा। पीयर इवैल्यूएशन, हाँ पीयर इवैल्यूएशन हमारा कैसा है? इनोवेटिव अप्रोच है इवैल्यूएशन सिस्टम की। क्लियर है? तो पीयर, पीयर इवैल्यूएशन क्या होता है? एक्टिविटी होती है, एक्टिवली पार्टिसिपेंट्स करते हैं इवैल्यूएशन प्रोसेस में, प्रमोट करते हैं self assessment, reflection and collaboration. ये तो बेस्ट होता है। स्टूडेंट इन्वॉल्व रहते हैं उसमें, सेल्फ रेगुलेशन करते हैं और डेवलपमेंट करते हैं किसका? क्रिटिकल थिंकिंग का और कम्युनिकेशन स्किल्स का। जिसमें बच्चे ज़्यादा इन्वॉल्व रहेंगे वही चीज़ ज़्यादा बेस्ट होती है, क्योंकि बच्चे आपस में बहुत सारे चीज़ों को सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रीजनिंग से क्वेश्चन है। जैसे बोला गया कानपुर को ये लिखा गया है तो मुंबई में क्या लिखा जाएगा? जैसे कि के के बाद जे आता है क्या, कि जे के बाद क्या आता है, यानी कि माइनस वन करा गया इसमें, इसमें ही माइनस वन, एन के बाद एम यानी इसमें माइनस वन, इसमें माइनस वन, you में माइनस वन, सभी में माइनस वन हो रहा है। तो इसमें एम में जब आप माइनस वन करोगे तो क्या आ जाएगा? एल आ जाएगा। यू में माइनस वन करोगे T L A Z H, तो माइनस वन करने पे हमें आंसर मिल गया अपना L T L A, L T L A Z H. Clear? Next question, review of literature helps the researcher with the interpretation of his or her findings. Review of literature is not of any help in learning different theoretical and methodological approaches to your research area. देखो रिव्यू ऑफ लिटरेचर का क्या मतलब होता है, अगर आपने कभी अपने सब्जेक्ट में यानी आपने अगर एमए करा हो या एमएड करा हो तो आपने ज़रूर छोटा मोटा कुछ ना कुछ तो उसके बारे में पढ़ा ही होगा। जब हम लोग कोई रिसर्च करते हैं तो रिसर्च के लिए पहले तो हम लोग अपनी प्रॉब्लम को फाइंड करते हैं। प्रॉब्लम फाइंड करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, रिव्यू लिटरेचर करते हैं कि मतलब जो पहले से चीज़ें हो चुकी हैं, जिसके जैसे मान लो हमने कोई टॉपिक लिया, ठीक है, हमने ऑनलाइन लर्निंग पे कोई टॉपिक लिया कि हम इसके ऊपर रिसर्च करेंगे कि बच्चों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है ऑनलाइन लर्निंग को लेके, तो हम इसमें देखेंगे कि पहले क्या क्या रिसर्च हो चुकी है इसके लिए, तो हम उनके इनके पूरे डाटा को देखेंगे, बुक्स पढ़ेंगे, उनका लिटरेचर पढ़ेंगे, उनकी थीसिस पढ़ेंगे, डिजर्टेशन पढ़ेंगे कि उन्होंने उनकी क्या फाइंडिंग्स आई है और फिर हम उनने जो फाइंडिंग्स की है उसमें क्या कमी रह गई, हम कौन से क्षेत्र को बड़ा कर सकते हैं, उनने कितना क्षेत्र लिया है ना। तो हम ये सारी चीज़ों को देख के ही अपना रिसर्च में आगे बढ़ते हैं। तो इसमें यही बोला गया कि इंटरप्रेट करते हैं हम अपनी findings. Definitely review of literature की बहुत बड़ी अहम भूमिका होती है रिसर्च में। सेकंड बोला गया कि नॉट ऑफ एनी हेल्प, उससे कोई हेल्प ही नहीं मिलती है, तो क्यों नहीं मिलती है, बिल्कुल मिलती है, तो ये हमारा रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा, यानी first is true and second is false, third statement हमारा सही है। Next question, what does the following M S Excel formula, फॉर्मूले से हर बार क्वेश्चन आता है इसमें। इसमें बोला गया सम है, सम का एस यू एम का मतलब सम करा गया, sum sheet one sheet four D eighteen. इसमें बोला गया सीट वन से सीट फोर जो है उन सब का एडिशन होगा किसमें, डी एटीन में होगा। तो it add data from all D eighteen cells in sheet one, sheet two, sheet three और शीट फोर, इन सब का डाटा डी एटीन में इसको ऐड हो जाएगा। अब इस वाले क्वेश्चन में किससे पूछा गया है, हायर एजुकेशन का क्वेश्चन है ये। इसमें आपको बतानी है कि जो अथॉरिटी है वायसराय हैं वो उसमें कमीशन या चेयरमैन कौन रहे थे उस टाइम पे। तो लॉर्ड रिपन जो हैं, लॉर्ड रिपन रहे थे हमारे हंटर के टाइम पे, तो ए का थर्ड यही आंसर मिल गया हमारा, ठीक है। तो बी का फोर हो जाएगा रेले से और सी का टू एंड डी का one. Clear. The words communication, community and communion are etymologically related. Very nice. Etymological का मतलब क्या होता है कि स्टडी ऑफ वर्ड्स, उनका मतलब क्या है। As human society develop more and more simple system of communication emerged. Simple से सिंपल चीज़ों को इमर्ज करना, क्या ये ह्यूमन सोसाइटी से रिलेटेड है? जैसे जैसे मानव समाज का विकास हुआ, संप्रेषण की अधिकतर सरल प्रणालियाँ आती गईं। अगर मानव का समाज का विकास होता रहेगा तो सरल थोड़ी ना होगा, हमारी चीज़ें तो और ज़्यादा बढ़ती जाएंगी। तो ये वाला ऑप्शन तो डेफिनेटली गलत हो गया। देखो इसमें एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे फिर समझ में चीज़ें आ जाएंगी। जैसे एटिमोलॉजी का मतलब क्या बताया हमने, स्टडी Of the origin and historical development of word. जो वर्ड है उसका क्या ओरिजिन है, उसका हिस्टोरिकल डेवलपमेंट क्या है, उसको बोलते हैं एटिमोलॉजी। ठीक है, communication, community and communion to share a common etymological root. एक ही रूट वर्ड से तीनों वर्ड लिए गए हैं। इसमें वही बोला गया था कि एटिमोलॉजी से ये तीनों वर्ड रिलेटेड हैं, डेफिनेटली रिलेटेड हैं। जैसे इसमें लैटिन वर्ड है कम्युनीज और इन्हीं से इसमें कॉमन वर्ड क्या है, कॉमन और शेयर्ड। क्लियर, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सेकेंड स्टेटमेंट में ये बोल दिया ना कि जो सिंपल होता गया, ऐसा नहीं है ह्यूमन सोसाइटी डेवलप होती गई, communication system did not necessary become more simple rather than involve me more complex and nuisanced, मतलब और कॉम्प्लेक्स चीज़ें होती गई ना कि सिंपल होती गई। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट इसमें क्या हो जाएगा हमारा true and second statement is false, C option सही है। अगला क्वेश्चन, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसको ध्यान से करते हैं। इसमें लिखा है a girl walks twenty twelve kilometre south from her house. जैसे मान लो ये डायरेक्शन है और वो बारह किलोमीटर कैसे गई है, साउथ गई है, यानी नीचे की तरफ गई है। फिर वो कहाँ गई, लेफ्ट, तो लेफ्ट कौन सा होगा हमारा, राइट, जो हमारी घड़ी की सुई है ऐसी चलती है ना, तो इसका लेफ्ट ये होगा, यानी लेफ्ट गई वो छः twenty six kilometre. Then turn left, फिर वो लेफ्ट गई और थर्टी सेवन चली, फिर अगेन टर्न राइट, राइट चली तो वो इधर जाएगी एंड सिक्स किलोमीटर। तो उसने ये पूछा है कि उसका घर से ऑफिस की दूरी में, ये इसका घर था और यहाँ पे जाके वो पहुँच गई, यहाँ पे जाके, तो ये वाली डायरेक्शन कौन सी है, ये वाली, तो ये नॉर्थ थी, ये वाली ईस्ट थी, नॉर्थ ईस्ट इसका आंसर हो जाएगा। Clear. Next question, ozone layer which protect us harmful ultraviolet radiation is situated. जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है वो कौन सी लेयर में, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर या आइकनोस्फेयर। तो स्ट्रेटोस्फेयर में ये बहुत इजी क्वेश्चन है, हर किसी को ही पता रहता है कि स्ट्रेटोस्फेयर में हमारी ओजोन लेयर है जो कि हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से हमारी प्रोटेक्शन करती है। जैसे इसमें बोला गया है कि ये हमारी कहाँ पे है, second found above the troposphere, troposphere से ऊपर है, यानी फर्स्ट लेयर ट्रोपोस्फेयर है, उसके ऊपर स्ट्रेटोस्फेयर है, तो स्ट्रेटोस्फेयर में ही हमारी ओजोन लेयर है जो कि प्रोटेक्शन करती है हमारी अल्ट्रावायलेट वेव्स से। तो ये एक्सटेंड है अप टू फिफ्टी किलोमीटर हाइट तक, यानी यहाँ से यहाँ तक ये फिफ्टी किलोमीटर हाइट तक एक्सटेंड है। और this layer very dry, it contains little water vapour, या बहुत कम वाटर वेपर है। एडवांटेज क्या है इसकी, फ्लाइट वगैरह यहीं पे उड़ती है क्योंकि यहाँ पे कोई भी स्ट्रोमी वेदर नहीं होता है, बारिश नहीं होती, जिससे कि यहीं पे हमारे सारे जो एरोप्लेन वगैरह यहीं पे फ्लाई फ्लाइट वगैरह यहीं पे होती हैं। ओजोन पे यहीं पे पाई जाती है। Ozone layer absorb UV rays and safeguard the earth from harmful radiation. Clear है, ये हार्मफुल रेडिएशन से हमारी रक्षा करती है। Next question, All things are visible because they are knowable. ये क्वेश्चन रिपीटेड है ना, पहले भी ये क्वेश्चन हम लोगों ने लॉजिकल रीजनिंग में किया था, ठीक है। तो इसमें बोला गया कि जो भी सारी चीज़ें हमें दिख रही हैं वो जानकारी वाले जानते हैं हम उनको, नॉलेजेबल है, जिन जो चीज़ें हमें दिख रही हैं उनको जाना जा सकता है। तो ये किस तरीके की फैलेसी है या फिर कौन सी इंडियन स्कूल में क्या है, फैलेसी है। तो फैलेसी कौन सी हो जाएगी, अनुपसंहारी हो जाएगी। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखो हमें देखो पहले क्या आता था, सिर्फ बाइनरी से डेसिमल का ही आता था। हम लोगों ने ये जैसे हम इनसे भी चेक करके कर सकते हैं, लेकिन आज हम लोग क्या करेंगे, बाइनरी से हेक्साडेसिमल तक का देख लेते हैं, क्योंकि ये वाली चीज़ें हमने बहुत बार देख ली है, ठीक है। तो आज हम लोग को का कन्वर्जन होगा बाइनरी टू हेक्साडेसिमल। देखो इसमें कैसे करते हैं, इसका देखो बेस क्या है, हम लोगों ने अभी क्वेश्चन में ही दिख रहा है सिक्सटीन है, तो उसमें कैसे करेंगे, देखो इसका पहले लिख लेते हैं one one zero zero one zero zero zero. इसमें क्या करेंगे, चार चार के पेयर बनाएंगे बाइनरी वाले के, बना लिए। अब इसको यहाँ लिख लो वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अब इसकी कोडिंग कैसे करेंगे, जैसे हेक्साडेसिमल है तो नंबर कहाँ तक जाएंगे, पंद्रह तक जाएंगे, ठीक है, पंद्रह तक ही जाएंगे। अब हेक्साडेसिमल में क्या करते हैं, जैसे one two three four five six seven eight and nine और टेन ना लिख के यहाँ पे फिर A B C D start हो जाता है, A B C D E नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और पंद्रह, ठीक है, एफ तक ही रहता है, पंद्रह तक। क्लियर है। इसकी कोडिंग इस तरीके से हो जाती है। अगर हमारा दस आएगा तो हम उसको कोड करेंगे ए, ग्यारह आएगा तो कोड करेंगे बी, ठीक है। अब देखो ये वाला जो ग्रुप है, ये वाला ग्रुप मैंने यहाँ पे लिखा है, तो इसको, इसका यूज़ क्या करेंगे, इसकी कोडिंग होती है वन टू फोर एट। क्लियर है। अब इसमें देखो वन जहाँ जहाँ है उसको आप मार्क कर लो, ये रहा वन, ऊपर और कहीं वन है नहीं है, तो सिर्फ जो वन वाला है उसको हम लोग लिख लेंगे एट, ठीक है। ये रहा एट, एक हमें नंबर मिल गया। फिर दूसरा कोड कौन सा है, वन वन ज़ीरो ज़ीरो, इसकी भी कोडिंग कर दो वन टू फोर एट। अब जहाँ जहाँ वन है ऊपर वाले में उसको मार्क कर लो, ये रहा वन, तो जहाँ जहाँ वन है उनको ऐड कर लो, एट प्लस फोर, इसका मतलब कितना आ जाएगा ट्वेल्व। और ट्वेल्व का कोड क्या रहेगा हमारा, ये नाइन है, ये टेन इलेवन ट्वेल्व, ये रहा ट्वेल्व का कोड यानी सी। तो हमारा आंसर क्या बन गया, सी एट बन गया। क्लियर है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। हेक्साडेसिमल बनाने के लिए कोड होता है सिक्सटीन, ठीक है, इसमें नंबरिंग कर लेते हैं, एक से लेके एफ तक कोडिंग रहती है, नौ के बाद रेट दस नहीं आता, ए से अल्फ़ाबेटिकल सीरीज शुरू हो जाती है और फिर जो बाइनरी डिजिट होता है उसमें कोडिंग कर देते हैं one two four eight, one two four eight, और जहाँ जहाँ वन होता है उन नंबर्स को हम लोग ऐड कर लेते हैं और वही हमारी कोड हो जाती है। ठीक है, तो इसका मतलब पहला स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो गया। क्लियर है। अब इस वाले को भी करके देख लेते हैं, इस वाले को भी करके देख लेते हैं। जैसे zero one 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 zero one one, इसमें चार चार के पेयर बनाओ, ये बन गए पेयर। अच्छा मान के चलो यहाँ पे अगर जीरो नहीं, नहीं होता तो हम अपने मन से जीरो लगा लेते पीछे, अगर एक आध कम पड़ता तो क्या करेंगे, वन जीरो वन वन, इसकी नंबरिंग कर देंगे कि कहाँ से नंबरिंग करेंगे, वन टू फोर एट, जहाँ जहाँ वन है ये वन रहा, ये रहा, ये रहा, आठ दो दस और एक ग्यारह हो गया। तो ग्यारह का कोड क्या होगा, नौ के बाद ए दस ग्यारह, यानी ए था इसका, इसका बी था, तो इसका कोड क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। सेकंड वाले को देखेंगे जीरो वन वन, इसकी कोडिंग कर लो वन टू फोर एट, जहाँ जहाँ वन है उसको ऐड कर लो, यानी इन दो इन तीनों को ऐड करना पड़ेगा, चार दो छः सात, तो सेवन भी हमारा आंसर हो जाएगा, यानी ये भी हमारा ट्रू है। ठीक है, वैसे आपको पेपर में इसको भी चेक करना पड़ेगा। ठीक है, मैंने चेक कर लिया है, इसीलिए मैंने ये आपको हेक्साडेसिमल आपके लिए नया था वो हमने एक्सप्लेन कर दिया है। पेपर में आप जब जाओ तो इसको तो देखो ही देखो, इसको भी देखना पड़ेगा, बाइनरी से ऑक्टा, बाइनरी से डेसिमल भी आपको चेक करना पड़ेगा कि फिट बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है। ठीक है, तो अभी तो फिलहाल के लिए हमारे बोथ स्टेटमेंट सही है, सिर्फ एक से काम नहीं चलेगा, क्योंकि अगर ये, अगर ये गड़बड़ हो गया, अगर ये सही है ये गड़बड़ हो गया तो फिर गलत हो जाएगा ना, इस वजह से। Which of the following humanistic approach of learning, humanistic approach क्या होती है, सेल्फ मोटिवेशन को लेके। क्लियर, देखो समझ लेते हैं पहले क्या होती है हमारी humanistic approach. Humanistic approach to learn emphasize the individual unique needs, motivation, personal growth, मतलब सिर्फ पर्सनल ग्रोथ को लेके ह्यूमनिस्टिक अप्रोच को अपनाया गया है। ये सपोर्ट करता है एंगेज लर्निंग एनवायरनमेंट को, सपोर्टिव होता है humanistic. The foster curiosity, self motivation and learners active involvement. Learner को जो होता है एक्टिव इन्वॉल्वमेंट रखता है, उसको चीज़ें सिखाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की जाती है। ठीक है, it emphasize self motivation and better learning. अब हम लोग क्वेश्चन कर लेंगे, अपने इतने से ही जानकारी में हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ह्यूमनिस्टिक अप्रोच क्या होती है आपको पता चल गया ना, क्रिएटिव होती है, बच्चों को इन्वॉल्व किया जाता है ताकि सेल्फ लर्निंग हो सके, सेल्फ मोटिवेट हो चुके हो सके। तो पहला ऑप्शन बोला गया it emphasize on self motivation for better learning, बिल्कुल सही बात है। It emphasize on learning at the higher level, बिल्कुल सही। The it foster curiosity, सही बात है। इंक्रीज लर्निंग एक्टिविटी, बिल्कुल। It involves that learning becomes ineffective when it's need waste. Clear, तो हमारे पांचों ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है।
ह्यूमनिस्टिक अप्रोच दी थी हमारी कार्ल रोजर्स ने, इसको भी याद रखना। Curriculum at Taxila was very and include technical sciences, curriculum of Nalanda excluded technical sciences. बिल्कुल जो तक्षशिला में हमारी हुई थी करिकुलम में हमारी टेक्निकल साइंसेस को ऐड करा गया था और नालंदा को एक्सक्लूड करा गया था। ठीक है, तो बोथ स्टेटमेंट are true हो जाएंगे। इसमें हमें लोगों को याद रखना पड़ेगा, नालंदा ये यूनिवर्सिटी से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, यूनिवर्सिटी से बहुत क्वेश्चन आते हैं, इनको याद रखना है कि कौन सी यूनिवर्सिटी में क्या क्या इसकी खास बात थी। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट में तक्षशिला के बारे में बोला गया था, ये एंशियंट सेंटर था एजुकेशन का, एंशियंट इंडियन में इसको क्या बोला जाता है, कॉम्प्रिहेंसिव एंड डाइवर्स करिकुलम बोला जाता है। क्लियर। इसमें Taxila included wide range of subject including technical sciences, mathematical, philosophy, medicine, literature और भी सब्जेक्ट्स यहाँ पे इंक्लूड थे। नालंदा में कौन कौन से, ये भी ब्रॉड और एक्सटेंसिव करिकुलम था, यहाँ पे बहुत तरीके की फील्ड स्टडी थी, इनको ऐड करा गया था, mathematics, astronomy, logical philosophy, medicine and more. पर इसमें बस याद रखना कि इसमें क्या नहीं था, हमारे टेक्निकल साइंसेस नहीं थी, बाकी सारी चीज़ों को इंक्लूड करा गया था। ये देखो लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन फिर से है। देखो ऑल सेंट्स आर मटेरियलिस्ट, कल देखो कल क्वेश्चन आया था नो वाला में, नो वाले में दोनों, जैसे मान के चलो ये वाला स्टेटमेंट है, ठीक है, समझने की कोशिश करना, इसमें इक्विवेलेंट बोल रहा है कि कौन सा होगा। जैसे नो वाला कल आया था क्वेश्चन, अगर नो वाले में ये वाला स्टेटमेंट हम इक्विवेलेंट मान के चलते हैं तो इसका जो अपोजिट होगा वो भी इसी के जैसे होगा, नो सेंट्स आर मटेरियलिस्ट, तो वो भी अगर ये सही है तो वो भी सही हो जाता है। लेकिन नो वाले में इसमें क्या उन्होंने उल्टा बोल दिया कि नो सेंस आर नॉन, तो नॉन नॉन कट के तो ये पॉजिटिव सेंस दे रहा है ना, यानी ये इसके इक्विवेलेंट हो गया। समझ में आ रहा है ना, no saints are non materialist, मतलब जो कोई भी संत मटेरियलिस्ट नहीं है, इसका मतलब है सारे के सारे हैं, तो ये दोनों इक्विवेलेंट होगा कि नहीं होगा, ए और बी तो डेफिनेटली होंगे। तो इसमें अगर ये इक्विवेलेंट होगा तो नो वाला तो बिल्कुल होगा ही नहीं, तो डी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया हमारा, ये वाला, ये वाला एलिमिनेट हो जाएगा। फिर बोला गया non materialist are non saints, यानी ये भी तो इसी के जैसे हो गया, ऑल लग गया और नॉन लग गया, इसमें मटेरियलिस्ट बोला गया था, इसमें नॉन मटेरियलिस्ट बोला गया, आर नॉन सेंट्स इसी के इक्विवेलेंट हो गया, तो ए बी सी इक्विवेलेंट हो जाएंगे, डी बिल्कुल अलग है। Which of the following A से डी तक ये जो स्टेटमेंट देख रहे दिए गए हैं उसमें लेजर प्रिंटर के बारे में पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है। ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग अभी पढ़ लेते हैं लेज़र प्रिंटर के बारे में। It uses a rotating drum in transfer image to the paper, definitely.
और फिर सेकंड बोला गया it uses powdered toner. हाँ, इसमें जो लेज़र प्रिंटर होते हैं पाउडर टोनर का प्रयोग किया जाता है। It was nozzle to spray droplets on a paper, droplets का प्रयोग नहीं किया जाता है। It uses to print head mechanism and move side to side. No, इसमें क्या याद रखनी है, दो चीज़ें याद रखनी है। ये रोटेटिंग ड्रम होते हैं, ट्रांसफ़र करता है इमेज को पेपर पर, और पाउडर टोनर होता है। इसमें ए और B both statement are true. अगला क्वेश्चन है chlorine is one of the most commonly used for in and inexpensive chemical disinfectants for water. अब क्लोरीन का प्रयोग हम लोग करते हैं ना वाटर को क्लीन करने के लिए और और केमिकल डिसइंफेक्टेंट्स को हटाने के लिए हम लोग क्लोरीन का यूज़ करते हैं, बिल्कुल सही बात है। Optimum fluoride level in drinking water help prevent cavities in children. Cavity हटाने के लिए बच्चों के ड्रिंकिंग वाटर में हम लोग क्या मिला देते हैं, ऑप्टिमम फ्लोराइड मिला देते हैं, बिल्कुल सही है। तो both statement are true. Fluoride की कमी से ही तो कैविटी प्रॉब्लम होने लगती है, तो हम लोग उसका लेवल को ड्रिंकिंग वाटर में बढ़ा देते हैं। Which of the following are example of scaffolding. देखो स्केफोल्डिंग का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो कोई बच्चा है, चाइल्ड है, अपनी क्लासरूम में पढ़ाई कर रहा है, तो टीचर क्या करेगी, उसको थोड़ी सी उसने चैप्टर पढ़ा दिया टीचर ने, लेकिन उसको फिर भी दिक्कत आ रही है कोई प्रॉब्लम में ढूँढने में, तो टीचर क्या करेगी, उसको हिंट देगी, हिंट देगी या फिर उसको थोड़ा सा मोटिवेट करेगी, क्लू देगी कोई चीज़ को सॉल्व करने के लिए, तो बच्चा उसको सॉल्व कर लेगा। तो वो होता है स्केफोल्डिंग। ये मतलब नहीं होता है कि टीचर ने सीधा उसको सॉल्यूशन जाके बता दिया, नहीं, उसको मोटिवेट करेगी, हिंट देगी, क्लू देगी, ताकि वो आंसर तक बच्चा पहुँच जाए, ठीक है। मतलब उसके लेवल को थोड़ा सा अप करना है, वो होता है स्केफोल्डिंग। पहला पॉइंट बोला गया providing hints and clue to solve a problem. हाँ, यहाँ पे हिंट दी जाती है और क्लू प्रोवाइड किए जाते हैं ताकि बच्चे अपने ही गति से वहाँ तक पहुँच जाए, अपने ही सेल्फ थिंकिंग से वहाँ तक पहुँचे, ठीक है। Allowing the student to figure out problem on their own, अपने आप चीज़ें नहीं ढूंढ पाता है वो, अपने आप चीज़ों को नहीं ढूंढ पाता है, उसमें टीचर की हेल्प लगती है। अगर वो खुद ही कर लेता तो उसको फे-, उसको फेल्डिंग लगेगा ही नहीं वहाँ। Providing and the student with all answer and solution to a problem, नहीं प्रोवाइड नहीं करना है ना आंसर, हमें बच्चों से ही आंसर निकलवाना है। सेकेंड है asking leading questions to guide the guide. देखो यहाँ मिल गया ना हमें की पॉइंट, गाइड करना है बच्चे को, उसकी स्टूडेंट थिंकिंग को, तो हमें आंसर क्या हो जाएगा, A and D. Answer question में ही छिपे रहते हैं, बस हमें उसको अच्छे से पढ़ने की नीड होती है। फिर अगला है what is the full form of N B O D. N B O D का फुल फॉर्म क्या है, देखो बी ओ डी तो हर किसी ने पढ़ा होगा ना, यहाँ पे पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है B O D. B O D क्या होता है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड होता है, उसमें एन लग गया तो ऑक्सीजन डिमांड देखो है, Night nitrogenous biochemical oxygen demand, यानी फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। ये क्या होता है, नाइट्रोजियस बैक्टीरियल जो होते हैं उनको इन्फेक्ट जो होते हैं उनको पोटेशियम होती है उनमें कितनी है ये जांचने के लिए हम लोग एन बी ओ डी का प्रयोग करते हैं। एन बी ओ डी क्या होती है, नाइट्रोजियस बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड होती है। क्लियर। ये क्या करता है, देखो ये हेल्प करता है एसेस करने में potential impact of nitrogen pollution water quality. जो वाटर क्वालिटी में नाइट्रोजन का पॉल्यूशन है उसका कितना इम्पैक्ट पड़ा उसको एसेस करता है N B O D, and oxygen level कितना अवेलेबल है एक्वेटिक लाइफ के लिए वो मेज़र करता है। ठीक है, ऑक्सीजन देखो वाटर में भी रह, रहता है तभी तो वहाँ के जीव जो हैं जीवित रह पाते हैं। तो बी ओ डी का क्या, बी ओ डी का ही पार्ट होता है एन बी ओ डी। ये इसको एसेस करता है कि कितना पॉल्यूशन है और उसको कितनी अवेलेबिलिटी है ऑक्सीजन की वाटर में। Clear. Next question, identify the disadvantage of close ended question. कल भी क्लोज एंडेड से क्वेश्चन आया था। क्लोज एंडेड का मतलब क्या होता है, सिर्फ लिमिटेड वर्ड्स में हमें अपने आंसर को बताना होता है। लिमिटेड मतलब कि हम उसमें से कोई, जैसे कि आपको ये ऑप्शन दिए गए हैं तो आपका क्राइटेरिया यहीं तक तो है कि आप इन चार में से ही कोई एक चूज़ करोगे, अपने मन से कोई पांचवा ऑप्शन तो बनाओगे नहीं, है ना। तो आपकी क्या हो गई, क्राइटेरिया को उन्होंने फिक्स कर दिया कि आपको इन्हीं में से आंसर को चूज़ करना है। ठीक है, उसी के अपोजिट ओपन एंडेड होता है, जैसे कि हम लोग ऐसे टाइप जो क्वेश्चन लिखते हैं, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन लिखते हैं, वो आपके हो जाते हैं ओपन एंडेड क्वेश्चन। में पहला ऑप्शन है it is difficult to make forced choice answer exhaustive. तो पहला ऑप्शन क्या सही है हमारा, इसमें डिसएडवांटेज बताने हैं। अगर डिसएडवांटेज इसका मतलब कि डिफ़िकल्ट होता है चीज़ों को ढूंढने में, डेफिनेटली ये तो हमारा क्या हो जाएगा, डिसएडवांटेज ये तो है। फिर सेकंड ऑप्शन है there is a loss of spontaneity of respondents answer, मतलब इसमें हमें पता नहीं चलता है कि वो उसकी स्वाभाविकता का ह्रास होता है। मतलब कि वो जैसे मान लो बच्चा कोई और, जैसे मान लो आप लोगों को और कोई आंसर यहाँ पे सुटेबल लग रहा है तो आप यहाँ पे नहीं लिख सकते हो, तो यहाँ पे क्या हो रही है, आपकी जो स्वाभाविकता है उसका कमी हो रही है, ह्रास हो रहा है, लॉस हो रहा है। ठीक है, तो ये भी एक इसकी क्या होती है, कमी होती है। समझ में आ गया, यानी सर्वागुण सर्वाग सर्वांगीण विकास में इसमें कठिनाई होती है बहुत ज़्यादा। Clear, A and B are option correct हो जाएंगे हमारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये मैथमेटिक्स से क्वेश्चन है। देखो इसको कैसे करेंगे हम लोग, इसमें ट्वेंटी के बाद सिक्सटी टू आया है, इसका मतलब twenty into three plus two किया गया है, राइट। देखो ट्वेंटी से twenty into three plus two करोगे तो क्या आ जाएगा, सिक्सटी टू आ जाएगा। उसी तरीके से सिक्सटी टू में आप थ्री का मल्टीप्लाई करके थ्री ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा, वन एट्टी नाइन आ जाएगा। और वन एट्टी नाइन में थ्री का मल्टीप्लाई करोगे और फोर ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा, फाइव सेवेंटी वन आ जाएगा। उसी तरीके से फाइव सेवेंटी वन में थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे और फाइव ऐड कर देंगे तो वन सेवन वन एट आ जाएगा। और वन सेवन वन एट में थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे और कितना जोड़ देंगे, सिक्स जोड़ देंगे, तो क्या आ जाएगा हमारा आंसर, फाइव वन सिक्स ज़ीरो आ जाएगा। क्लियर, इसका मतलब ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Raja Ram Mohan Roy was responsible for the establishment of. Raja Ram Mohan Roy ने किस चीज़ को स्टैब्लिश करा था? तो किसको करा था? हिंदू कॉलेज कोलकाता को स्टैब्लिश करा था। देखो इसके नाम से जो राजा राम मोहन राय थे किस जगह से एसोसिएटेड थे? कोलकाता से थे। ये कॉमन सेंस से क्वेश्चन सॉल्व हो सकता था, ठीक है। हिंदू कॉलेज जो है वो कोलकाता में स्टैब्लिश करा गया था। कब करा गया था? अठारह सौ सत्रह में इसको स्टैब्लिश करा गया था, क्लियर। और इसमें क्या इंडिविजुअली इंडिविजुअल्स जो थे लाइक माइंडेड, उनको एटी सेवेंटी में इसको पब्लिश करा गया था। It is one of the first modern education institution in India, ठीक है। ये भी की पॉइंट याद रखना, ये पहला मॉडर्न एजुकेशन इंस्टीट्यूशन था इंडिया के जिसने बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले करा था वेस्टर्न एजुकेशन के आइडियाज़ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है। The selling price of thirty articles is equal to the purchase price of twenty five, यानी कि जो थर्टी का जो सेलिंग प्राइस है वो ट्वेंटी फाइव आर्टिकल के बराबर है। तो इसमें हमें परसेंट लॉस या प्रॉफिट ढूंढना है। तो इसको ऐसे ही एक क्वेश्चन के में लिख लो और एस पी और सी पी का रेशियो निकाल लो, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टी। इसको काटा पीटी करके तो फाइव अपॉन सिक्स आ जाएगा। तो अब देखो यहाँ पे एस पी फाइव है और सी पी हमारा सिक्स है, यानी हमने ज़्यादा में ख़रीदा और कम में बेचा, इसका मतलब डेफिनेटली लॉस होगा कि नहीं होगा? लॉस हो गया। कितने का लॉस हुआ? एक का लॉस हुआ। कितने पे हुआ? सिक्स पे हुआ। तो कितना आ जाएगा? लॉस हुआ ना, तो ये हमारा आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूट पार्टिकल्स आर क्या होते हैं ये, ठीक है। तो उनको हम लोग देख लेते हैं। जो इसको सूत को हिंदी में क्या बोलते हैं? कज्जल बोलते हैं, कज्जल। ये ब्लैक कार्बन इनको बोला जाता है। वैसे बेसिकली इनको क्या बोला जाता है? ब्लैक कार्बन इनको बोला जाता है। Are mostly of coarse size range, नहीं ऐसा कुछ नहीं होता कि ये मोटे साइज के होते हैं, मोटे साइज के तो नहीं होते हैं। आर टॉक्सिक, ये टॉक्सिक होते हैं। अगर ये ब्लैक कार्बन है डेफिनेटली टॉक्सिक तो होंगे ही होंगे। कॉन्ट्रीब्यूट इन ग्लोबल वार्मिंग, अगर ये टॉक्सिक है तो ग्लोबल वार्मिंग में भी अपना कॉन्ट्रीब्यूशन देंगे। Can penetrate in deeper parts of lungs, फेफड़े के अंदर तक प्रवेश कर जाते हैं, बिल्कुल ये फेफड़े तक के अंदर प्रवेश कर जाते हैं। ये सिर्फ इनका मोटे मोटे साइज के ये नहीं होते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा हमारा answer A C D E, ये थर्ड ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा।
ठीक है, आज के हमारे सारे क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए हैं। तो I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं अपने अगले सेशन में। Thank you so much.